नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने channel easy learn and higher target target पे। मैं विकास कुमार और आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करूंगा synchromesh gearbox के बारे में। यदि आपने constant mesh gear box box and sliding mesh gear box का वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं आपसे आग्रह करूंगा कि प्लीज़ एक बार पहले जाकर वो वीडियो ज़रूर देखें, जिससे कि आपका कंसेप्ट क्लियर है और इजीली तरीके से हो जाए। सिंक्रोमेश का मतलब होता है कि यदि आपका कोई एक डिवाइस वन थाउजेंड आर पी एम पर घूर रहा है और यदि आपको दूसरा एलिमेंट को सेम स्पीड पर घुमाना है तो उसके लिए हम जो डिवाइस का उपयोग करते हैं उसे सिंक्रोमेश कहते हैं। सो, ये जो है synchromesh gearbox जो है ये कांस्टेंट मेश gearbox का एक मॉडिफिकेशन है। ये आपका है क्लच शाफ्ट, जहाँ पे इंजन से पावर आती है और इस पर एक गियर लगा रहता है। ये जो शाफ्ट है इसे हम लेस शाफ्ट बोलते हैं, जिस पर सारा गियर जो है रिजिडली फिक्स होते हैं। ये जो गियर है that is main shaft या इसे हम आउटपुट शाफ्ट भी बोलते हैं। इस पर जितना भी गियर लगा रहता है वो फ्रीली फिक्स रहता है। लेस शाफ्ट और मेन शाफ्ट के सभी गियर कांस्टेंट रूप से एक दूसरे के साथ मेश कंडीशन में रहते हैं। जब हमारा इंजन से पावर सप्लाई होता है तो क्लच शाफ्ट में होते हुए लेस शाफ्ट की ओर पावर का ट्रांसमिशन होने लगता है और जिसके कारण से इशारे पर गियर लगा हुआ रहता है जो कि फ्रीली रोटेट करने लगता है। ये जो डिवाइस है ये आपका है सिंक्रोमेश डिवाइस। ये डिवाइस जिसके मदद से ये synchromesh gearbox कार्य करता है। ये जो कोन वाला जो कोन जो निकला हुआ है इसे हम सिंक्रोमाइजर कहते हैं। ये सिंक्रोमाइजर है और सिंक्रोमेश जब सिंक्रोमाइजर से कनेक्ट होता है तो सबसे पहले इसके कोन कनेक्शन में आता है, जो कि धीरे धीरे स्पीड को पकड़ता है। उसके बाद ये पूरा एक दूसरे के साथ कंटेक्ट में चला आता है।
अब हम बात करते हैं, यदि मानिए आपको फर्स्ट गियर लगाना है तो अब तो क्या होता है कि आपका ये सिंक्रोमाइजर जो है, ये सिंक्रोमेश जो है, ये फर्स्ट गियर के सिंक्रोमेश से जाकर कनेक्ट हो जाता है और इससे जैसे ही कनेक्ट होता है तो ये गियर आपस में कनेक्टेड तो पहले से रहता है, बस ये सिंक्रोमेश के कनेक्शन में आने से आपका मेन शाफ्ट भी रोटेट करने लगता है और जो ही मेन शाफ्ट रोटेट करने लगता है तो आपका व्हीकल आगे की ओर मूव करने लगता है। अब हम बात करते हैं सेकेंड शिफ्ट गियर को शिफ्ट लगाने की। तो सेकेंड शिफ्ट गियर को लगाने से पहले हमें क्या करना होता है कि हमें ये सिंक्रोमाइजर जो है ये फर्स्ट, फर्स्ट शिफ्ट गियर से इसे पहले हम न्यूट्रल में लाते हैं। अगेन फिर हम अपना सेकेंड सिंक्रोमाइजर को सेकेंड गियर के साथ कनेक्ट करते हैं जो कि लेफ्ट साइड में है, और ये फिर इसके साथ में रोटेट करने लगता है और फिर आपका मेन शाफ्ट भी रोटेट करने लगता है। यदि हम बात करें आपकी रिवर्स गियर को लगाने की, तो रिवर्स गियर में क्या होता है कि इसमें ले शाफ्ट और मेन शाफ्ट की गियर के बीच में एक आइडलर गियर लगा रहता है, इसे हम आइडलर गियर कहते हैं, जो कि मेन शाफ्ट के को अपोजिट यानी रिवर्स गियर में चलाने का कार्य करता है। जो ही हम जैसे ही हमारा ये सिंक्रोमेश डिवाइस है ये मेन शाफ्ट के रिवर्स गियर से जाके कनेक्ट होता है, आपका गियर जो है कनेक्ट होता है तो आपका मेन शाफ्ट अपोजिट डायरेक्शन में घूमने लगता है और इस प्रकार से आपका, आपका व्हीकल रिवर्स डायरेक्शन में मूव करने लगता है। आई होप आपको synchromesh gearbox क्लियर हो गया होगा। चलिए हम एक बार इसके थ्योरी से आपको कंसेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया कि synchromesh gearbox जो है ये modification of constant mesh gearbox का है। This is the latest of all type of manual gearbox. ये जितना भी मैनुअल गियर बॉक्स है उसका लेटेस्ट प्रकार है और ये synchromesh gearbox provides the smooth and quick shifting of gear due to use of a special devices known as synchromesh devices. Those devices help in bring the speed of all shift to the same before the meshing of the appropriate gear, which causes less wear and tear.
Synchromesh gearbox a smooth and quick shifting को प्रोवाइड करती है एक स्पेशल डिवाइस का उपयोग करके जिसका नाम है सिंक्रोमेश डिवाइस। और ये हमको क्या चीज़ में हेल्प करता है कि जितना भी हम चाहे कोई भी शिफ्ट का गियर लगाए उसको सेम स्पीड पे लगा सकते हैं before meshing of appropriate gear, जो कि क्या करता है सिंक्रोमेश के कारण हमारा गियर में लेस बियर एंड टीयर होता है। अब हम इसके Construction की चर्चा करते हैं कि आखिर इसका Construction किस प्रकार होता है। It consist of clutch shaft, lay shaft, main shaft and synchromesh devices. Those gear on lay shaft are rigidly fixed, while gear on main shaft are free to rotate with the respect to the speed of lay shaft. Lay shaft पे जितना भी गियर रहता है वो रिजिडली फिक्स किया रहता है, जबकि मेन शाफ्ट पे जो गियर लगा रहता है वो फ्री रोटेट करता है with respect to lay shaft. In this a synchromesh devices is used in between two main shaft to equalize the speed of friction after which those may engage smoothly. इसमें सिंक्रोमेश डिवाइस का उपयोग किया जाता है जो कि क्या करता है कि दो मेन शाफ्ट के दो गियर के बीच में लगा रहता है और जैसे ही ये किसी के कंटेक्ट में जाता है, किसी मेन शाफ्ट के गियर के कंटेक्ट में जाता है, तो आपका गियर इक्वलाइज स्पीड पे रोटेट करने लगता है और यह इंगेज भी स्मूथली हो जाता है। अब हम बात करते हैं working of synchromesh gearbox की। When the gear lever is moved, the synchronizer cone contact with similar come on gear. जब आपका गियर लीवर जो है वो मूव करके सिंक्रोमाइजर कॉन के कंटेक्ट में जाता है तो वो सिमिलर गियर के पे गियर के कौन से जाके कंटेक्ट हो जाता है। Due to friction the speed of rotating of gear gets synchronize to the speed of synchromesh unit. Friction के कारण रोटेटिंग गियर क्या करता है, सिंक्रोमेश स्पीड देता है सिंक्रोमेश यूनिट में। A slightly delay is required before engaging the dog teeth so that cones have a chance to bring the synchronizer and pinion to the same speed. इसमें क्या होता है कि आपको सिंक्रोमेज होता है वो थोड़ा सा टाइम लेता है, मतलब उसको डिले हो जाता है एक दूसरे कंटेक्ट में जाने में, बट उसका जो टीथ जो होता है वो सिंक्रोमाइजर के साथ में जाके कंटेक्ट कर देता है और वो धीरे धीरे मतलब करके आपके मेन शाफ्ट भी लेस शाफ्ट के स्पीड के बराबर में रोटेट करने लगता है। फिर वो एक दूसरे के साथ जाके इक्वली फुल्ली रूप से कनेक्शन में कंटेक्ट में चला जाता है। Then this synchronizer slips engage dog teeth on gear. जैसे मैं बताया कि वो सिंक्रोमाइजर स्लिप जो होता है वो डॉग टीथ वो इंगेज कर जाता है डॉग टीथ के साथ ऑन गियर पे। Since pinion and synchromesh unit are moving at same speed, this engagement is done without noise. और जिस कारण से पिनियन और सिंक्रोमेश जो है वो सेम स्पीड पर मूव करने लगता है और ये एंगेज हो जाता है बिना कोई नॉइज का। अब आई होप आपको synchromesh gearbox इजी रूप से क्लियर हो गया होगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हाँ, यदि आपके प्रॉब्लम को हमारा ये वीडियो सॉल्यूशन निकाल देता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू, मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद।